हेलो एवरिवान अब देखते हैं LUNC कोईन पर क्वेक अपडेट सबसे पहले हम LUNC कोईन का ट्रेडिंग वॉल्यूम देखेंगे 24 घंटे की डुरेशन में 3 नवेंबर 8 बजे से 4 नवेंबर 8 बजे तक कोईन मार्केट कैप ट्रेडिंग वॉल्यूम के अनुसार 24 घंटे में LUNC कोईन ट्रेडिंग वॉल्यूम 217 मिलियन डॉलर था LUNC कोईन के ट्रेडिंग वॉल्यूम में 16 परसेंट की गरावट आई है अब देखते हैं LUNC कोईन की कुछ खबरे Tera Classic अक्टूबर में बड़े पैमाने पर डेवलप्मेंट Tera Classic नेटवर्क में डेवलप्मेंट बिना VC फंडिंग के कम्यूनिटी ओन होने के बावजूद रैपिट पेस से आ रहा है Tera Classic चेन में एक टर्बुलेंट इयर रहा है और कई कारणों से हेडलाइन में रहा है साल की शुरुआत में मंदी के क्रिप्टो वजार की ट्रेंड को कम करने और बड़े पैमाने पर डेसेंटरलाइज क्रिप्टो मनी के वादे पर नई उचाई बनाने से लेकर मई में शांदार रूप से कॉलाप्स तक साउथ कोरियन प्रोसेक्यूटर्स ने डोकवान पर टेरा की कीमत में हेर फिर करने का अरोप लगाया साउथ कोरिया की एक लोकल रिपोर्ट में दावा किया गया है कि देश के प्रोसेक्यूटर्स ने यह सुजाब देने के लिए एविडेंस प्राप्त किये है कि टेराफॉर्म लैप्स के को फाउंडर डो क्वान ने एक बार एक एम्प्लॉई को यूना क्लासिक की कीमत में हेर फिर करने का आदेश दिया था तीन नवेंबर को कोरियन ब्रोडकास्टिंग सिस्टम की एक रिपोर्ट साउथ कोरियन प्रोसेक्यूटर के ओफिस के एक ओफिशल को कोट करती है जुनोंने कहा कि उन्होंने कॉन्वर्जेशन हिस्ट्री प्राप्त किया है जिसमें CEO कौन न प्राइस मैनुपलेट करने का आदेश दिया था